Munawar और Elvish में चीज़ें थमने का नाम नहीं ले रही है। जी हाँ, अब क्या हुआ है मैं आपको पूरी अपडेट बताता हूँ कि भैया अब Elvish और Munawar में क्या चीज़ें हो रही है। दरअसल बिग बॉस खत्म हो चुका है, लेकिन जब से Munawar Faruqui लाइव आए हैं उसके बाद से हंगामा इतना बढ़ गया है कि Fans आपस में लड़ रहे हैं। जी हाँ, यहाँ पर Munawar और Elvish के Fans लड़ रहे हैं। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मेरे पास जो जानकारी निकल के सामने आई थी उस पर मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि वो भैया आधी अधूरी जानकारी है। जी हाँ, वहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं Elvish गलत लग रहा था कि भैया Elvish ने क्यों यहाँ पर प्रवोक किया, लेकिन जो चीज़ें बाद में निकल के मेरे सामने आई और आपको पता है कि जो चीज़ सही रहती है मैं हमेशा उसको सपोर्ट करता हूँ, जो चीज़ गलत रहती है मैं उसके खिलाफ बोलता हूँ, चाहे मेरे फॉलोवर्स कम हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जो चीज़ निकल के सामने आई थी वो मैं क्लियर कर दूँ, और यहाँ पर जो हंगामा हुआ है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर गाइज कल जो मैंने वीडियो बनाया ना उसमें मैंने देखा कि जैसे ही Munawar Faruqui लाइव आता है उसके बाद Elvish है वो बोलते हैं कि कोई लाइव आया है क्या, और एक फ़ोटो डाल देते हैं। तो मतलब सीधा सीधा यहाँ पर Munawar को वो टैग करते हुए, Munawar को मेंशन करते हुए, मतलब मेंशन नहीं किया बट ये पूरा उनको ही डेडिकेट था कि भैया तुम्हारी जो लाइव वॉचिंग थी वो रिकॉर्ड हमारा नहीं तोड़ पाई। ऐसे में गाइज हुआ क्या था, स्टार्टिंग से पूरी स्टोरी जो निकल के सामने आई है वो इस तरह से है कि Munawar के फ्रेंड, जी हाँ, Munawar के जो खास दोस्त जिन्होंने फुल सपोर्ट किया है सदाकत खान, जो कि स्टार्टिंग से लेकर अब तक आ, बोल रहे थे कि भैया ट्रॉफी की तैयारियां करनी है, ट्रॉफी लेके आनी है। मैं पर्सनली उनको सुनता था जब वो चीज़ें ये बोलते थे, तो उन्होंने एक स्टोरी लगाई थी उससे पहले कि कल सात बजे रेडी रहना, भाई अपना लाइव आ रहा है, नया रिकॉर्ड बनाना है, सबको Munawar भाई फुल सपोर्ट रहेगा, कल भी आ, सिस्टम का भी सिस्टम हैंग कर देंगे कल इंशा अल्लाह भाई। तो यहाँ पर उन्होंने Munawar को मेंशन किया, तो ये चीज़ें हुई थी। अब यहाँ पर गाइज ये चीज़ें मतलब कि पहले प्रवोक किया गया था यहाँ पर Elvish को, जो चीज़ें निकल के सामने आई है, और प्रवोक करना गलत है यार, चाहे कोई भी हो। देखो जहाँ पर कटारिया जब बोल रहा था ना कि Munawar नहीं जीतना चाहिए बाकी कोई भी जीत जाए, तब मैं उसके खिलाफ वीडियो बनाई थी कि भैया क्यों किसी को प्रवोक करना है ना। और यहाँ पर अब अब यहाँ पर सदाकत खान भी प्रवोक कर रहे थे और बोल रहे थे कि कल सिस्टम का भी सिस्टम हैंग करना है, यानी कि Elvish को बोला जा रहा था, सिस्टम वही बोलते हैं, Elvish को बोला जा रहा था कि उनका जो रिकॉर्ड है वो हमने तोड़ना है। और इसीलिए फिर Elvish ने बाद में पोस्ट डाला था कि भैया सुना है कोई लाइव आया है, क्योंकि वो रिकॉर्ड नहीं टूट पाया तो इसलिए उन्होंने फिर ये पोस्ट डाला था। तो यहाँ पर देखो गलती सदाकत खान की है कि आप क्यों यहाँ पर प्रवोक कर रहे हो। तो मैं कल पूरी आधी अधूरी जानकारी थी मेरे पास, लेकिन अब पूरी निकल के सामने आई तो मुझे यहाँ पर सदाकत खान गलत लग रहे हैं, जो कि Munawar के खास फ्रेंड है, जो मैनेजर माने जाते हैं Munawar के, और ऐसे में उनकी तरफ से चीज़ें की गई और बाद में Elvish ने फिर इसलिए उनको टैग करते हुए उनकी तरफ ये चीज़ें छोड़ी थी। अब काफ़ी लोग बोल रहे थे कि अगर Munawar पहले जैसे ही बिग बॉस खत्म हुआ उसके बाद अगर लाइव आता तो शायद ये चीज़ें हो सकती थी कि वो रिकॉर्ड तोड़ सकते थे। और ऐसे में अब Elvish के Fans भी निकल आए। Elvish बिना बताए लाइव आए थे एक बार और बिग बॉस खत्म होने के एक मंथ बाद आए थे, जिनको तीन लाख पचहत्तर हजार लोगों ने देखा था। इंस्टाग्राम लाइव थी, आ, इतनी वॉचिंग आ रही थी, मतलब कि एक महीने के बाद भी लाइव आने के बाद इतनी वॉचिंग मिल रही थी जो Munawar को छः दिन के बाद लाइव आने पर भी नहीं मिल पाई। तो ये चीज़ें हैं वो अब Elvish के Fans बोल रहे हैं कि यार Baap Baap होता है, बेटा बेटा होता है, ऐसी चीज़ें चल रही है। लेकिन यहाँ पर गाइस मैं आपको बताऊं, कल मैंने एमसी स्टैन का भी बताया था। दरअसल कुछ ऐसी चीज़ें थी, किसी और सोशल मीडिया ऐप पर एमसी स्टैन लाइव आया था जिसको छः लाख सात लाख प्लस वॉचिंग मिल रही थी, लेकिन इंस्टा पर उनको पाँच लाख तिहत्तर हज़ार और यहाँ पर Munawar को तीन लाख चालीस हज़ार और यहाँ पर Elvish यादव को पाँच लाख चौरानवे हज़ार जब वो जीत कर आए थे तो ये वाली वॉचिंग मिल रही थी। मतलब साफ है कि यहाँ पर Elvish है वो सबसे आगे रहा है और उसने रिकॉर्ड बनाया है इंडिया में कि सबसे ज़्यादा वॉचिंग है उसे आई है Elvish यादव को। वहीं पर मैं आपको बताऊं, फुकरा इंसान की बात करूं तो तीन लाख इकहत्तर हज़ार, मतलब Munawar से भी ये बंदा आगे था फुकरा इंसान। और काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि फुकरा इंसान यानी अभिषेक मल्हान का भी रिकॉर्ड Munawar यहाँ पे नहीं तोड़ पाया और बातें कर रहे थे कि हम सिस्टम को भी हैंग कर देंगे, सिस्टम का भी सिस्टम हैंग कर देंगे। तो ये चीज़ें चल रही है। लेकिन मेरा मानना है ठीक है यार, जिसने जो रिकॉर्ड बनाया, जिस जो नहीं बना पाया, आप लोगों को भी प्रवोक नहीं करना चाहिए और जो बना गए आप लोगों को भी नहीं करना चाहिए। जब ज़रूरत पड़ती है तभी अगर सपोर्ट मिलती है ना, वो काम की होती है। और दोनों को ही सपोर्ट मिली है, दोनों ही विनर बन के आए हैं। और मेरे लिए तो देखो दोनों को तगड़ी वाली सपोर्ट मिली है। हाँ, वॉचिंग का अलग मैटर है, वो Fans है वो अलग अपने रिकॉर्ड बनाते रहते हैं और बताते रहते हैं, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, वो देखो आप ही देखिएगा। और आप इस पर क्या बोलेंगे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। लेकिन फिलहाल के लिए Elvish और Munawar में ये चीज़ें चल रही है, यानी कि इनके Fans में चल रही है और लगातार धड़ाधड़ मेरे पास भी मैसेज आ रहे हैं और ये चीज़ें चलती जा रही है। अगर आप मुझे फॉलो कर लें, अगर कोई पर्सनल बातचीत करना चाहते हैं तो इंस्टा पे आ जाइए।